इस वीडियो में हम different different type के personality के बारे में देखेंगे, पहले हिंदी और उसके बार English में First word है बातुनी, बातुनी को हम garrulous बोलते हैं, garrulous और इसे हम talkative ही बोलते हैं Next word है चुपपा, चुपपा को हम tassi turn बोलते हैं, next है मीठी मीठी बाते करने वाला, उसे हम बोलते हैं goody goody Next है दोगला, जो दो तरह की बातों को करता हो, उसे हम बोलते हैं too fast Next है जगडालू, जगडालू को हम pagnacious बोलते हैं, next है चिड़ चिड़ा, चिड़ चिड़ा को हम grumpy बोलते हैं, next है भुकड, भुकड को हम voracious बोलते हैं, next है परिश्रमी, परिश्रमी को हम diligent बोलते हैं, इसे हम hard working या laborious भी बोलते हैं नेक्स्ट है खुदगर्जी खुदगर्जी को हम self-centered या self-off-stressed दोनों वो उसकर सकते हैं जो हमेशा टीबी देखकर अपना समय बिताती है उसे हम couch potato बोलते हैं couch potato इसको हम potato नहीं बोलते हैं potato बोलते हैं next है sanskari sanskari को हम cultured या civilized दोनों word use करते हैं cultured या civilized next है जोरु का गुलाम जोरु की गुलाम को हम hand packed बोलते हैं hand packed weaver जब husband अपने wife के लिए कुछ करता है तो उसे लोग जोरु का गुलाम बोलते हैं वही पे जब wife अपने husband के लिए कुछ करती हैं तो लोग उसे सेबा बोलते हैं I don't know why next है घमंढी घमंढी को हम haughty next है hawthy दिंगे मारने वाले दिंगे मारने वाले को हम boastful भूलते हैं next है शैतान शैतान को हम mischievous बोलते हैं या naughty बोलते हैं next और है बात का बतंगड़ बनाने वाला है बात की बतंगड़ बनवाने वालों को हम fuzzy बोलते हैं जिन्दा दिल जिन्दा दिल को हम vivacious या lively बोलते हैं vivacious या lively next है उड़ाओ means जो बहुत ही अच्छे अमाउंट में पैसे को खर्च करते हैं उसे हम बोलते हैं spend thrift next type की personality है जो हर चीज को भूल जाती है उसे हम बोलते हैं भूलक कर और इसे इंग्लिश में बोलेंगे forgetful next है husmoke जो हमेशा हसता रहता हो खुश रहता हो उसे हम बोलते हैं cheerful next है conjuice conjuice को हम tight fisted बोलते हैं next है नक्चड़े नक्चड़े को हम picky बोलते हैं next word है छुपारुस्तम छुपारुस्तम को हम dark horses बोलते हैं dark horses next है आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर को हम self-reliant बोलते हैं self-reliant next type के personality है जो सबसे घुलमिल के रहती है मिलाशार हो उसे हम gregarious बोलते हैं अंतर मुखी अंतर मुखी को हम intro word बोलते हैं intro word और लास्ट टाप के personality है बहर मुखी बहर मुखी को हम extra word बोलते हैं extra word I hope you will like this video it's all for today thank you